हेलो बच्चों, एक बार फिर स्वागत है आपका अपने चैनल Digital Kaushambi में। हम लोग यहाँ पढ़ रहे हैं क्लास टेंथ की साइंस चैप्टर वन। आज ये उसका पार्ट थ्री है। इससे पहले हम दो पार्ट और डिस्कस कर चुके हैं। ये पार्ट थर्ड आपको तभी समझ में आएगा जब आपने इससे पहले के दो पार्ट देखे होंगे। अगर वो पार्ट आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में उन पार्ट का लिंक दिया हुआ है और आप वहां जाकर उस पार्ट को देख सकते हैं। तो धीरे धीरे हम लोग आपका सिलेबस कवर कर रहे हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार यानी टाइप्स ऑफ Chemical Reactions. सबसे पहले हम लोग देखेंगे इसमें कि रासायनिक अभिक्रियाओं के कौन-कौन से टाइप्स हैं। फर्स्ट है आपका संयोजन, दूसरा है वियोजन अभिक्रिया, थर्ड है आपका विस्थापन अभिक्रिया, फोर्थ है आपका द्विविस्थापन अभिक्रिया और फिफ्थ है आपका उपचयन एवं अपचयन। तो हम लोग क्रम से चलते हैं। पहले देखेंगे कि संयोजन अभिक्रिया क्या होती है। जैसे कि इसके नाम से ही हमें पता चल रहा है संयोजन। संयोजन का मतलब होता है जुड़ना, है ना। तो संयोजन अभिक्रिया में क्या होता है कि इस अभिक्रिया में दो या दो से अधिक अभिकारक, अभिकारक और उत्पाद के बारे में हम लोग पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। तो इस अभिक्रिया में दो या दो से अधिक अभिकारक मिल करके एक उत्पाद बनाते हैं। जैसे इसमें हमारा हो गया कैल्शियम ऑक्साइड और जल। तो जब हम कैल्शियम ऑक्साइड को यानी बिना बुझा चूना, कैल्शियम ऑक्साइड किसका सूत्र होता है, बिना बुझा चूना का, जब हम इसको पानी के साथ मिलाते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है, कैल्शियम ऑक्साइड प्राप्त होता है, यानी बुझा हुआ चूना प्राप्त होता है। तो यहाँ पर यही बताया, इसके नाम पर हम लोग जाएंगे। जैसे हमें डेफिनेशंस अपने आप बनानी है ना कि आ गया संयोजन अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं, इसकी परिभाषा इसको डिफाइन करिए। तो यहाँ पर हम लोग इसके नाम से ही जानेंगे संयोजन। संयोजन का मतलब होता है जुड़ना, अर्थात इस अभिक्रिया में दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर, यानी किसी चीज़ को करने के लिए, जैसे मान लीजिए आपस में लड़ाई ही हो रही है तो क्या हो गया, हमें दो लोगों की आवश्यकता पड़ती। इसी प्रकार से रिएक्शन उन किन्हीं दो अभिक्रिया या अभिकारक के बीच में होता है। जब दो लोग होंगे तभी वो अभिक्रिया कर पाएंगे। मान लो दो बच्चे हैं तभी वो आपस में लड़ाई कर पाएंगे, अगर अकेला है तो कैसे लड़ाई कर पाएगा। तो यहाँ पर भी सेम चीज़ लागू होती है। जब दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एक उत्पाद बनाते हैं, यहाँ पर केवल एक उत्पाद बनेगा, इससे एक्स्ट्रा नहीं बन सकता है। यहाँ पर क्या होगा, केवल एक ही उत्पाद। जैसे हमने कैल्शियम ऑक्साइड को और पानी के साथ अभिक्रिया कराई तो हमें क्या प्राप्त हो गया, बुझा हुआ चूना प्राप्त हो गया। इसी प्रकार से जैसे कोयले का दहन करवाएंगे तो हमें कार्बन है, कार्बन की क्रिया हम ऑक्सीजन के साथ करवाते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है, कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होती है।
तो इस प्रकार से यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर कार्बन और ऑक्सीजन आपस में क्या हो रहे हैं, जुड़ रहे हैं। तो इस प्रकार से यह अभिक्रिया हमारी क्या कहलाएगी, संयोजन अभिक्रिया कहलाएगी। एक बार फिर से देख लेते हैं संयोजन। संयोजन का मतलब होता है जुड़ना, यानी जिस अभिक्रिया में दो या दो से अधिक अभिकारक अभिकारक मिलकर एक उत्पाद बनाते हैं, केवल एक ही उत्पाद का निर्माण होगा, वहाँ पर एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं हमें मिलेंगी, केवल एक उत्पाद बनाते हैं, तो वहाँ पर हम क्या कहेंगे, कौन सी अभिक्रिया हो रही है आपकी, संयोजन अभिक्रिया हो रही है। फिर नेक्स्ट है हमारा अपघटन या वियोजन अभिक्रिया। इस अभिक्रिया में क्या होता है, जब किसी अभिक्रिया में एकल अभिकर्मक यानी एक अभिकर्मक होगा, वह दो छोटे-छोटे उत्पादों को बनाएगा, यानी एक अभिकर्मक टूट करके दो छोटे-छोटे प्रोडक्ट में बदल जाएगा। तो वहाँ पर वियोजन का मतलब होता है टूटना, वियोजन का मतलब होता है टूटना। तो जब किसी अभिकर्मक में एकल अभिकर्मक, जब कोई अभिक्रिया हो रही है और वहाँ पर जो हमारा अभिकारक है वो दो खंडों में विभाजित होकर के दो छोटे-छोटे उत्पाद बनाएगा, तो यह अभिक्रिया हमारी क्या कहलाएगी, वियोजन अभिक्रिया कहलाएगी। जैसे कैल्शियम कार्बोनेट है, जब हम इस, इसको गर्म करते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है, कैल्शियम ऑक्साइड और CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड। यहाँ पर हमारा क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट दो खंडों में विभक्त हो रहा है, एक तो हो गया हमारा कैल्शियम ऑक्साइड और दूसरा हो गया हमारा कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये क्या हो गया कि दो छोटे, एक उत्पाद दो छोटे छोटे उत्पादों में, ए सॉरी एक अभिकारक हमारा दो छोटे छोटे प्रोडक्ट में विभाजित हो गया। तो यह अभिक्रिया हमारी क्या कहलाएगी, वियोजन। याद रखेंगे यहाँ पर वियोजन का मतलब होता है टूटना। और यदि वियोजन की अभिक्रिया ऊष्मा के द्वारा हो रही है, जैसे हम यहाँ कैल्शियम कार्बोनेट को है ना, जब इसको थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे तो इसमें क्या होती है, ऊष्मा निकलती है। तो यह इसी अभिक्रिया को हम क्या कहेंगे, ऊष्मीय वियोजन। यानी जो हमारी वियोजन की अभिक्रिया है यदि ऊष्मा के द्वारा हो रही है तो उसे हम क्या कहेंगे, ऊष्मीय वियोजन अभिक्रिया कहेंगे। इसी क्रम में आते हैं हम लोग थर्ड विस्थापन अभिक्रिया में। विस्थापन का मतलब होता है हटाना। जितने भी ये टाइप्स हैं इसके, हम इसके नाम से ही इनके बारे में सब जान सकते हैं। जैसे विस्थापन, विस्थापन का अर्थ होता है हटाना। जब किसी अभिक्रिया में एक अभिकर्मक तत्व दूसरे अभिकर्मक यौगिक में से किसी तत्व को विस्थापित करके उसका स्थान ग्रहण कर लेता है, तब यह अभिक्रिया विस्थापन, यानी कोई अभिकारक है वो दूसरे अभिकारक को वहाँ से हटा देता है और क्या करता है, वो उसका स्थान लेता है। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए मान लीजिए एक अभिकर्मक ए है और दूसरा अभिकर्मक यौगिक हमारा क्या है, बी सी है। तो ये क्या करेगा, देखो यहाँ से जाएगा, बी को हटाएगा और बी को यहाँ पर प्रतिस्थापित कर देगा। यहाँ पर बी सी है और यहाँ पर क्या हो गया, ए सी हो गया। तो ये इस ए ने क्या किया, यहाँ से बी को हटा दिया, विस्थापित कर दिया, तो और बी की जगह स्वयं उसका स्थान ग्रहण कर लिया। तो यहाँ पर क्या हुआ कि इसने ए ने बी बी को विस्थापित कर दिया। तो इस प्रकार की जो अभिक्रिया होगी वो हमारी क्या होगी, विस्थापन अभिक्रिया होगी। अब जो अधिक सक्रिय होता है, जो अधिक सक्रिय होता है, मान लीजिए एक कोई मोटा तगड़ा व्यक्ति है तो वो दुबले व्यक्ति को क्या करेगा, वहाँ से हटा देगा। तो इसी प्रकार से जो हमारा अधिक सक्रिय अभिकर्मक होता है वो कम सक्रिय अभिकर्मक को उसके स्थान से विस्थापित कर देता है, यानी अधिक सक्रिय अभिकर्मक ही कम सक्रिय वाले अभिकर्मक को विस्थापित करेगा। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ लेते हैं, जैसे हमारा जिंक हो गया, कॉपर सल्फेट हो गया। जब हम इनके आपस में अभिक्रिया कराते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है, जिंक सल्फेट प्राप्त होता है। देखिए अब क्या हो रहा है, जिंक है, जिंक सल्फेट, यानी इसने क्या किया, कॉपर को हटा करके अलग विस्थापित कर दिया और जिंक जो आ गया वो कॉपर के स्थान पर। यहाँ पर क्या होना चाहिए, कॉपर सल्फेट होना चाहिए, ये कॉपर सल्फेट है। तो जिंक ने क्या किया, कॉपर का स्थान ग्रहण कर लिया और यहाँ पर क्या हो गया, जिंक सल्फेट हो गया और कॉपर को विस्थापित कर दिया। तो यहाँ पर कौन सी अभिक्रिया हो रही है हमारी, विस्थापन अभिक्रिया हो रही है। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि द्विविस्थापन, ये इसी का एक टाइप्स है द्विविस्थापन अभिक्रिया। तो इसमें क्या होता है कि जैसे ए है, फॉर एग्जांपल के द्वारा हम लोग समझेंगे यहाँ पर कि ए है वो सी को विस्थापित करेगा और जो सी है वो ए को विस्थापित करेगा। जैसे ए बी की क्रिया यदि हम सी डी के साथ करवाते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है, C B plus A D. देखिए यहाँ पर ए बी है और यहाँ पर सी बी हो गया, तो ए ने किसको हटा दिया, सी को, और सी की जगह क्या आ गया हमारा, ए डी आ गया। यहाँ पर क्या होना चाहिए था, यहाँ पर हमारा होना चाहिए था ए बी है, जैसे ये अभिकर्मक हमारा ए बी दिख रहा है, यहाँ पर ए बी है तो ए, इसकी जगह पर हमें क्या प्राप्त हो गया, सी बी, यानी सी ने ए का स्थान ग्रहण कर लिया। और यहाँ पर क्या हमें मिल रहा है, सी डी होना चाहिए, यहाँ पर क्या मिल रहा है हमें, ए डी मिल रहा है, यानी ए ने सी का स्थान, यानी ये एक दूसरे को विस्थापित कर रहे हैं। ए सी की जगह पहुंच रहा है और सी जो है वो ए की जगह पहुंच रहा है। इस प्रकार से ये दोनों एक दूसरे को विस्थापित कर रहे हैं, अर्थात यहाँ पर कौन सी अभिक्रिया होगी, द्विविस्थापन, यानी इनके बीच आयनों का आदान प्रदान हो रहा है। जैसे फॉर एग्जाम्पल से और समझेंगे इसको, वे अभिक्रियाएं जिनमें अभिकारकों के बीच, ये दो अभिकारक हो गए हमारे, वे अभिक्रियाएं जिनमें अभिकारकों के बीच आयनों का आदान प्रदान होता है, यानी एक पॉजिटिव होगा और एक निगेटिव होगा, तो ये दूसरे एक दूसरे को क्या करेंगे, अपने आयंस को आदान प्रदान करेंगे। तो वहाँ पर हमारी कौन सी अभिक्रिया होगी, द्विविस्थापन। जैसे N A S O four है plus B A C L two है, तो हम यहाँ यहाँ पर क्या हो रहा है, एन ए सी एल, यानी इसने बी को हटा दिया तो क्या बन गया, एन ए सी एल बन गया।
और SO4 यहाँ पर है, SO4 है, और इसने क्या किया, बी ने एन ए, ए को हटा दिया, बी ए एन ए की जगह रिप्रेजेंट हो गया, तो ये क्या बन गया हमारा बी ए एस ओ फोर। यानी यहाँ पर एन ए ने बी ए को प्रतिस्थापित किया और बी ए ने यहाँ पर एन ए को प्रतिस्थापित किया। बी एन ए की जगह पर हमारा आ गया बी ए और बी ए की जगह प्राप्त हो गया हमें एन ए। यानी ये क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को, को प्रतिस्थापित कर रहे हैं। तो इस प्रकार की जो अभिक्रिया होगी हमारी वो क्या होगी, विस्थापन अभिक्रिया होगी। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है हमारा ऊष्मा क्षेपी व ऊष्मा शोषी। इनके नाम से भी देखेंगे, ऊष्मा क्षेपी यानी ऊष्मा को निकालने वाला, जहाँ पर ऊष्मा निकलेगी। ऊष्मा क्षेपी का मतलब, क्षेप का मतलब होता है निकलना, और ऊष्मा शोषी का मतलब होता है उसको अवशोषित करना। तो ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया जो है हमारी, उसमें क्या होता है कि इन अभिक्रियाओं में उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी निकलेगी, यानी ऊष्मा का भी निर्माण होगा, यानी ऊष्मा निकलेगी। तो इस प्रकार की जो अभिक्रिया होगी हमारी क्या होगी, वो ऊष्मा क्षेपी होगी। जैसे देख लेते हैं, जैसे हम प्राकृतिक गैस है, प्राकृतिक गैस का सूत्र होता है हमारा सी एच फोर यानी मीथेन। अब यहाँ पर जी क्या है, ये गैस है, इसलिए इसके हमने बताया था जब हम इक्वेशन को रिप्रेजेंट करते हैं तो उसकी भौतिक अवस्थाएं भी वहाँ पर लिख देते हैं कि गैस है कि लिक्विड है कि हमारा सॉलिड है। तो अगर ये सॉलिड होता तो एस लिखते, चूँकि ये गैस है इसलिए यहाँ पर हमने क्या लिख रखा है, जी लिख रखा है। तो प्राकृतिक गैस का सूत्र होता है हमारा सी एच फोर। जब हम प्राकृतिक गैस का दहन करेंगे यानी इसका क्रिया हम ऑक्सीजन के साथ करवाते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है, कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होती है, जल प्राप्त होता है और इसके साथ साथ ही ऊष्मा भी निकलती है। तो ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया क्या होती है कि उत्पाद के उत्पाद तो बन ही रहे हैं, उत्पाद यहाँ पर हमारा क्या क्या बन रहा है, एक कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है और एक जल बन रहा है, लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पर हमें ऊष्मा की भी प्राप्ति हो रही है, यानी ऊष्मा निकल रही है। तो इस प्रकार की अभिक्रिया हमारी क्या कहलाएगी, ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया कहलाएगी। इसके बाद हम देखते हैं ऊष्मा शोषी अभिक्रिया क्या होती है। ऊष्मा शोषी यानी ऊष्मा को जो अवशोषित करे, जब अभिक्रिया होगी तो क्या होगा, ऊष्मा को का अवशोषण होगा। जैसे यहाँ पर देखेंगे जब हम नाइट्रोजन की क्रिया करवाते हैं ऑक्सीजन के साथ तो हमें क्या प्राप्त होता है, नाइट्रस ऑक्साइड प्राप्त होता है और इसमें कितनी ऊर्जा व्यय होती है, 45 किलो कैलोरी ऊर्जा। यानी जब हम ये रिएक्शन करवाते हैं तो इसमें 45 किलो कैलोरी ऊर्जा अवशोषित होती है। तो जब ऊष्मा अवशोषित होगी तो वो क्रिया हमारी ऊष्मा शोषी कहलाएगी और जब ऊष्मा निकलेगी तो वो अभिक्रिया हमारी ऊष्मा क्षेपी कहलाएगी। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका ऑक्सीकरण तथा अपचयन, ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन। ऑक्सीकरण क्या होता है और अपचयन क्या होता है, दोनों को साथ साथ देखेंगे हम लोग यहाँ पर। ऑक्सीकरण जैसे कि इसके नाम से ही पता चल रहा है ऑक्सी, ऑक्सी का मतलब होता है इसके साथ ऑक्सीजन जुड़ेगा, और अपचयन में देखेंगे हम लोग कि इसके साथ हाइड्रोजन जुड़ेगा, यानी जब ऑक्सीकरण की क्रिया होगी तो हमारा ऑक्सीजन जुड़ेगा और जब अपचयन की क्रिया होगी तो इससे हमारा हाइड्रोजन जुड़ेगा। ये दोनों जो क्रियाएं होती हैं वो जस्ट एक दूसरे के विपरीत होती हैं। तो यहाँ पर हम अगर एक चीज़ याद कर लेते हैं, जैसे इसमें ऑक्सीजन जुड़ेगा तो इसमें हाइड्रोजन जुड़ेगा। अब यहाँ पर ऑक्सीजन जुड़ेगा तो इसका मतलब है कि यहाँ से हाइड्रोजन निकलेगा। अब इसका जस्ट विपरीत होता है इसमें भी, जैसे हाइड्रोजन निकलेगा, सॉरी हाइड्रोजन यहाँ पर जुड़ रहा है तो इसका मतलब यहाँ से ऑक्सीजन निकलेगी। ये दोनों अभिक्रियाएं एक दूसरे के जस्ट विपरीत होती है, इस बात का ध्यान रखना। अगर हम इस बात को याद रखेंगे तो ये इसकी डेफिनेशन हम लोग बहुत ईजी तरीके से दे पाएंगे। ऑक्सीजन, ऑक्सीकरण मतलब ऑक्सीजन यहाँ जुड़ेगा, अपचयन मतलब हाइड्रोजन जुड़ेगा। ऑक्सीकरण में हाइड्रोजन निकलेगा जबकि अपचयन में ऑक्सीजन निकलेगा। इस प्रकार से हम इसकी डेफिनेशन दे सकते हैं कि ऑक्सीकरण वे अभिक्रियाएं होती हैं जिनमें तत्व या यौगिक से ऑक्सीजन का संयोग होता है और हाइड्रोजन निष्कासित होता है। तो इस प्रकार की जो अभिक्रियाएं होंगी हमारी क्या कहलाएंगी, वो ऑक्सीकरण कहलाएंगी। फॉर एग्जाम्पल देखेंगे हम यहाँ पर, जैसे आपका कॉपर है, कॉपर की क्रिया जब हम ऑक्सीजन के साथ करवाते हैं तो हमें यहाँ पर क्या प्राप्त होता है, कॉपर ऑक्साइड प्राप्त होता है। तो ये क्या क्रिया हमारी क्या कहलाएगी, ऑक्सीकरण कहलाएगी, क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन क्या हो रहा है, कॉपर के साथ जुड़ रहा है। अब इसके बाद आता है हमारा अपचयन। किसी पदार्थ के साथ हाइड्रोजन का जुड़ना क्या कहलाता है, हमारा अपचयन कहलाता है। जैसे हाइड्रोजन है और इसके साथ ये जुड़ेगा तो ये हमारा प्राप्त हो जाता है, हाइड्रोजन आयोडाइड प्राप्त हो जाएगा। इस प्रकार से जब हाइड्रोजन जुड़ेगा तो क्या कहलाएगा, अपचयन कहलाएगा, और जब ऑक्सीजन जुड़ेगा तो ऑक्सीकरण कहलाएगा। अब यहाँ पर एक चीज़ और आती है इसी में कि रेडॉक्स अभिक्रियाएं क्या होती हैं। यदि ऑक्सीकरण और अपचयन अभिक्रियाएं हो रही हैं, जब ऑक्सीकरण, देखिए क्या होता है कि जहाँ ऑक्सीकरण की अभिक्रिया होगी वहाँ पर अपचयन की भी, यानी ये दोनों अभिक्रियाएं जो होती हैं वो साथ-साथ होती हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए ले लीजिए कि जिंक ऑक्साइड है, जब इसकी क्रिया कॉपर ऑक्साइड के साथ करवाते हैं तो हमें जिंक और कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होता है। जब कार्बन मोनोऑक्साइड है जैसे यहाँ पर और जिंक ऑक्साइड, तो क्या होता है, जिंक क्या कर रहा है, यहाँ से ऑक्सीजन निकल रहा है, यानी ये हमारा हो गया अपचयन। जब ऑक्सीजन निकल रहा है, हमने बताया था यहाँ पर कि ऑक्सीजन निकलेगा। ऑक्सीजन निकलेगा मतलब किसकी क्रिया हो रही है? अपचयन की क्रिया हो रही है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि जिंक से ऑक्सीजन निकल रहा है, यानी कि अपचयन की क्रिया हो रही है। और यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड है और यहाँ पर क्या बन रहा है? कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है। तो यहाँ पर ऑक्सीजन जुड़ रहा है, अर्थात यहाँ पर ऑक्सीकरण, यानी ऑक्सीकरण और अपचयन की क्रिया, जहाँ पर ऑक्सीकरण की क्रिया होगी वहाँ पर अपचयन की भी क्रिया होगी। तो रेडॉक्स अभिक्रियाएं क्या होती हैं? यदि किसी अभिक्रिया में एक पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है तो दूसरे पदार्थ का अपचयन होता है, यानी जो क्रियाएं हो रही हैं तो उसमें एक पदार्थ का ऑक्सीकरण होगा और दूसरे का अपचयन होगा। तो इन्हें संयुक्त रूप से हम क्या कहते हैं? ऑक्सीकरण अपचयन अभिक्रियाएं कहते हैं, है ना। जहाँ पर इस क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीकरण की भी क्रिया हो रही है और अपचयन की भी क्रिया हो रही है। अब रेडॉक्स अभिक्रिया क्या होती है? रेडॉक्स अभिक्रिया जो है वो इन्हीं दोनों के नाम से बनी हुई है। जहाँ पर ये दोनों अभिक्रियाएं हमारी होंगी उसी अभिक्रिया को हम क्या कहेंगे? रेडॉक्स अभिक्रिया कहेंगे। जैसे कैसे बना है ये रेडॉक्स देख लेंगे। ऑक्सीकरण जो होता है उसकी जो इंग्लिश होती है वो ऑक्सीडेशन होती है, और जो अपचयन होता है इसकी जो इंग्लिश होती है वो रिडक्शन होता है। तो अपचयन का रेड, अपचयन का रेड और ऑक्सीकरण का ऑक्सी, ऑक्स ले लेंगे, तो ये क्या बन जाएगा हमारा? रेडॉक्स। इस प्रकार से ये क्या अभिक्रिया क्या कहलाएगी हमारी? रेडॉक्स। अपचयन का यानी रेड, रिडक्शन का रेड और ऑक्सीडेशन का ऑक्स लेकर के हम इन दोनों को क्या बना लेते हैं? रेडॉक्स। यानी एक बार फिर देख लेते हैं क्या है कि यहाँ पर यदि किसी अभिक्रिया में एक पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है तो दूसरे पदार्थ का अपचयन होता है, अतः इन्हें संयुक्त रूप से ऑक्सीकरण, अपचयन या रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। तो इस प्रकार से हमारा आज का टॉपिक यहीं समाप्त होता है। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और हम लोग अपने सिलेबस को यूं ही कंटिन्यू रखें और कवर कर पाएँ। Thanks for watching.